hello doston, S R electronic channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज सीखेंगे दोस्तों कि Crystal Oscillator को किस तरह से डिजिटल मल्टीमीटर से चेक करते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, जो नए मैकेनिक है दोस्तों उसको किस तरह से पता चलेगा कि Crystal किस जगह पे लगा होता है दोस्तों। जिसको नहीं पता है दोस्तों वो वीडियो को पूरा देखें दोस्तों, ध्यान से देखें, स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें दोस्तों, अगर कुछ सीखना चाहते हैं तो। तो देखिए दोस्तों, Crystal ये जो है डी टी एच का कार्ड है दोस्तों, तो इसमें Crystal इस जगह पे लगा है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से, जो कि Crystal को नहीं पता होता है दोस्तों, बहुत ही लोगों को वो देख सकते हैं दोस्तों कि Crystal इस जगह पे लगा होता है दोस्तों। इस तरह से एक स्टील का जो बॉडी कवर होता है दोस्तों, इस तरह से देखिए, इस तरह ये देखिए इस तरह से इसका आकार इस तरह से भी, इस कैपेसिटर की तरह से भी होता है दोस्तों, जो कि ये इस तरह से भी है, जो कि इसका बनावट बहुत सारे होते हैं दोस्तों, जो कि इस तरह को एस एम डी वाले भी दिखने को मिल जाएगा दोस्तों आपको, या इस तरह से भी नॉर्मली वाला भी दिख जाएगा दोस्तों, आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे आप अपने हमारे थंबनेल में देख चुके हैं दोस्तों कि किस तरह से होते हैं दोस्तों, जो कि और प्रकार के भी होते हैं और अलग-अलग नंबर के भी होते हैं दोस्तों, जो कि यही है दोस्तों Crystal. तो चलिए दोस्तों, इस Crystal को हम चेक करके दिखाएंगे दोस्तों। सबसे पहले इस देखिए इसका Crystal का दो लेग होता है दोस्तों। देखिए बैक साइड में दोस्तों, जो कि आप इसको सोल्डरिंग के मदद से भी इसको ओपन कर सकते हैं दोस्तों और इसको सोल्डर कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए यही दोस्तों दो पॉइंट है दोस्तों। इसको चेक करने का आसान तरीका भी है दोस्तों। आप डिजिटल मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं दोस्तों, जो कि इसका मशीन नहीं होगा तो भी आप इसी तरह से भी चेक कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए इसी तरह से, जैसे मैंने एक को निकाला है दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए जैसे मैं दो लेग है दोस्तों, ये देखिए इस तरह से, ये देखिए दोस्तों इसमें दो लेग है दोस्तों। तो इसी दोनों लेग में दोस्तों आपको मल्टीमीटर का एक प्रोब इसमें, एक प्रोब इसमें, जैसा कि इसमें प्लस माइनस नहीं है दोस्तों, आपको किसी भी डायरेक्शन में इसको लगा के चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए, तो चलिए दोस्तों मैं इसको आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मैं मीटर को ले लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए हमारा डिजिटल मल्टीमीटर है दोस्तों, इस तरह से। तो चलिए दोस्तों मैं इसको कंटिन्यूटी के रेंज में कर लेता हूँ दोस्तों। इसी रेंज में आपको ये चेक करना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इस तरह से, तो इस तरह से दोस्तों इसको मैं रख देता हूँ इस जगह पे, और जहाँ पे कंटिन्यूटी हमें मिलना चाहिए दोस्तों उसी रेंज में रख देंगे दोस्तों इस तरह से। देखिए दोस्तों, तो हमारा ये मीटर जो कि बैटरी लो है दोस्तों, इस कारण से थोड़ा ये जीरो जीरो नहीं हो रहा है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों इसी तरह से। तो चलिए दोस्तों, इसमें हमें किसी भी तरह का कंटिन्यूटी या किसी भी रीडिंग नहीं मिलना चाहिए दोस्तों, तभी ये हमारा Crystal सही माना जाता है दोस्तों, जो कि इस तरह से मल्टीमीटर से चेक करने पर दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए मैं किसी एक पॉइंट को किसी भी डायरेक्शन में एक प्रोब को लगा लेता हूँ दोस्तों। ये देखिए इस तरह से, जैसे देखिए इस तरह से मैंने लगा रहा हूँ दोस्तों, ये देखिए इस तरह से, ये देखिए दोस्तों इसी तरह से, जो कि इसमें किसी भी तरह का बीप साउंड नहीं आना चाहिए दोस्तों, या कुछ रीडिंग शो नहीं करना चाहिए दोस्तों मीटर में, तभी ये हमें सही माना जाता है दोस्तों, जो कि इस मीटर से चेक करने के तरीके देखिए दोस्तों इस, इस तरह से, जो कि ये इसका बॉडी है दोस्तों। ये अगर इस तरह से हम टच करेंगे दोस्तों इस बॉडी में पूरा दोस्तों, तो ये पूरा आपस में शॉर्ट होता है दोस्तों, इस तरह से बीप साउंड सुनाई देता है। लेकिन इसका जो दोनों लेग है दोस्तों, इस लेग में अगर टच करेंगे दोस्तों इस तरह से, तो इसमें हमें किसी भी तरह का रीडिंग नहीं शो होगा दोस्तों, या या फिर हमें किसी भी तरह का बीप साउंड नहीं सुनाई देगा दोस्तों, तभी ये हमारा सही माना जाता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, यही है दोस्तों Crystal, इसी को बोला जाता है दोस्तों Crystal, जो कि इस कार्ड में भी लगा होता है दोस्तों। ये देखिए जो आईसी के बगल में भी आपको दिख जाएगा दोस्तों, हर एक आईसी के बगल में दोस्तों। तो यही है दोस्तों इसका जो पल्स को जनरेट करता है दोस्तों ये, ये देखिए, इसके बिना आपको ये आईसी काम नहीं करेगा दोस्तों, इसके बिना ये नहीं हो पाएगा दोस्तों। इसी तरह से इसका रिलेशन कनेक्शन होता है दोस्तों, जो कि ये अगर काम नहीं करेगा दोस्तों, पल्स को ये ये एम्पलीफाई नहीं करेगा दोस्तों, तो ये आपका आईसी काम नहीं करेगा दोस्तों, आपका डिस्प्ले या कुछ में आपको शो नहीं करेगा दोस्तों, डेड जैसा हो जाएगा दोस्तों। तो इस स्थिति में भी दोस्तों आप एक बार इस चीज़ को, Crystal को चेंज करके देख सकते हैं दोस्तों। Crystal मिल जाएगा दोस्तों आपको electronic के शॉप में दोस्तों आसानी से, या फिर नहीं मिलता है दोस्तों तो आप परेशान ना हो दोस्तों, आप इस तरह से कार्ड तो मिल जाएगा दोस्तों, तो कार्ड में से इस तरह से दूसरा Crystal को निकाल के लगा के देख के सकते हैं दोस्तों, जो कि ये नहीं चल रहा है दोस्तों उस स्थिति में दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस स्थिति में ये जो है दोस्तों, ये रेगुलेटर सब आपका ओके है दोस्तों, इसमें वोल्टेज आ रहा है दोस्तों, सब कुछ ओके दिख रहा है दोस्तों। तो इस स्थिति में भी आप एक बार इसको चेक करके ज़रूर देखें दोस्तों इस Crystal को। चलिए दोस्तों इस Crystal और भी कई सारे सर्किट में भी लगे होते हैं दोस्तों, जैसे कि मोबाइल में होता है दोस्तों एसएमडी Crystal, जैसा कि लैपटॉप होता है दोस्तों, या किसी भी या लॉजिक बोर्ड या किसी भी हो सकता है दोस्तों, किसी भी किट में दोस्तों जो कि लगा होता है दोस्तों। जैसे कि देखिए दोस्तों, मैंने इसको आपको दिखा दे रहा हूँ दोस्तों, ये है हमारा सीआरटी टीवी का किट है दोस्तों। ये देखिए, तो इसमें देखिए दोस्तों इस जगह पे लगा है दोस्तों Crystal, जो कि इसका चिप्स आईसी है दोस्तों, जो कि इसका बैक साइड में है दोस्तों आईसी। ये देखिए यही है दोस्तों इसका Crystal. ये देखिए जो कि स्टील बॉडी में इसका कवर जैसे दिखा दे रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए इसी तरह से इसका ये है दोस्तों, ये देखिए, ये देखिए, तो इसी जगह पे इसका चिप्स आईसी है दोस्तों बैक साइड में। ये देखिए, चलिए पलट के मैं दिखा दे रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इस साइड में देखिए इसका चिप्स आईसी है दोस्तों। तो इस आईसी के बगल में भी इस इसका कनेक्शन होता है दोस्तों। ये दोनों आपस में ही कनेक्शन किया हुआ होता है दोस्तों, तभी ये वर्क करता है दोस्तों इस पूरे सर्किट को वर्क करने में दोस्तों। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक बार आप हर एक चीज़ को आप देख लेने के बाद में भी आप देखेगा कि इसको चेक करके ज़रूर देखें दोस्तों। आईसी को अगर आप चेंज करने से पहले ज़रूर एक बार उसको भी चेक कर लें दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसको देखते हैं। इसी तरह से फाइनल कि यही है दोस्तों, इसका दो लेग होता है दोस्तों, इसी को ही आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। इसी तरह से अगर आपको सर्किट में लगे लगे आपको चेक नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि इसमें सर्किट में लगे हुए चेक करोगे तो दोस्तों आपको सही रीडिंग नहीं मिलेगा दोस्तों। इसमें जैसे कि ये देख सकते हैं, इसमें कैपेसिटर है दोस्तों, रेजिस्टेंस है दोस्तों, इन सारे चीज़ों के वजह से दोस्तों आपको रीडिंग नहीं दिखाएगा दोस्तों। इस तरह से ये सारे आपको कैपेसिटर का रीडिंग जो शो करने लगेगा इस तरह से। तो इसी तरह से इसका भी कनेक्शन होता है दोस्तों, तो ये आपको इस सारे कैपेसिटर का रीडिंग इसमें शो होने लगेगा दोस्तों। तो इसको आप एक बार निकाल लीजिएगा बाहर, इस तरह से, इस तरह से निकाल लीजिएगा बाहर, उसके बाद में आप चेक कीजिएगा दोस्तों। इस तरह से इसको प्लस माइनस किसी भी डायरेक्शन में लगा दीजिएगा दोस्तों। इसमें देखिए ये मीटर में कुछ भी शो नहीं कर रहा है दोस्तों, तो इसका मतलब ये सही है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने मीटर को एक तरफ से इधर से पलट दे रहा हूँ दोस्तों, इस तरह से देखिए, ये देखिए इस तरह से, तो इसमें कुछ भी शो नहीं कर रहा है दोस्तों। तो इसी तरह से आपको भी चेक करना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसी तरह से आपको चेक करना है Crystal को, जो कि आप आसानी से इसमें से भी नॉर्मली पता कर सकते हैं दोस्तों, जो कि इस Crystal ख़राब है या सही है दोस्तों। अगर ख़राब हो जाता है दोस्तों तो आपका कार्ड भी ऑन नहीं होता है दोस्तों, उस चीज़ को ध्यान रखिएगा दोस्तों। जब आईसी चेंज करने से पहले दोस्तों इस चीज़ को ज़रूर आप एक बार चेक करके देखें दोस्तों, या चेंज करके देखें, तभी आपका आगे आईसी को रिप्लेसमेंट करने का सोचना दोस्तों इसको, तभी ये आपका आगे सक्सेस हो पाएगा दोस्तों। एक बार ज़रूर चेक करने में क्या जाता है दोस्तों, आपको चेक करने में इसको चेक कर लीजिएगा, उसके बाद में आपको आईसी निकालने का काम कीजिएगा दोस्तों, तभी आपका काम ठीक हो जाएगा दोस्तों। अगर नहीं होता है दोस्तों तब आप कर सकते हैं चेक, नहीं तो आप इसी तरह से भी कर सकते हैं दोस्तों, दूसरे का निकाल के दूसरे में भी लगा सकते हैं दोस्तों, जो कि आसान से भी मिल जाएगा आपको दोस्तों। तो I hope दोस्तों हमारा वीडियो देख के आपको पसंद आया होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर देना दोस्तों। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना, ताकि आने वाला इसी तरह लेटेस्ट वीडियो आपको जल्द मिल सके दोस्तों। तो हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।